अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, 1 जनवरी 2024 से सऊदी अरब में एक नया कानून लागू हो रहा है और ये कानून वर्करों के लिए बहुत अच्छा साबित हो सकता है। अगर आप लोगों को टाइम पे सैलरी नहीं मिलता है तो आप लोग अपने मर्जी से किसी और कंपनी में ट्रांसफ़र ले सकते हैं। भले ही आपका इकामा 6 महीना, 7 महीना, 9 महीना, 12 महीना वैलिड है, फिर भी आप ट्रांसफ़र ले सकते हैं। आपके कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट एक्टिव है फिर भी आप ट्रांसफ़र ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत अच्छा अपडेट जारी किया गया है और इसके ऊपर अब 2024 से कानून लागू कर दिया जाएगा। काफ़ी कंपनियां इस तरह का गलती करती है, तो आज के वीडियो में यही बताने वाला हूं आप किस तरह से ट्रांसफ़र ले सकते हैं, कितना दिन अगर आपको सैलरी न मिले उसके बाद आप ट्रांसफ़र कहीं ले सकते हैं। उसके बाद और भी तरीका है, आप अपने मर्जी से ट्रांसफ़र ले सकते हैं। ये कानून पहले से भी है, जो दूसरा तरीका है तो आज के वीडियो में पूरा कंप्लीट बताने वाला हूँ। काफ़ी लोगों का फरमाइश आता रहता है कि भाई हम यहाँ पे आकर फंस गए हैं, कंपनी सैलरी नहीं देता है और इकामा भी नहीं बनाता है, हम क्या करें, हमें कहीं और जगह पे काम मिलता है, हम भाग कर जाएंगे तो क्या वहाँ पे ट्रांसफ़र होगा या हमारा पुराना कंपनी हमारे ऊपर हुरूप डाल देगा या केस कर देगा। तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे वज़ारत मेहनत की तरफ से ये अपडेट दिया गया है। तो इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि सब्सक्राइब करने में आपका कुछ नहीं जाता है, बस आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हैं और भी चीज़ आपको जानकारी के लिए मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, जो लोग भी सऊदी अरब में काम करते हैं, अगर कोई भी कंपनी आपको सही टाइम पर सैलरी नहीं देता है, यानी यहाँ पर टाइम दिया गया है 1 तारीख से 5 तारीख तक सैलरी मिल जाना चाहिए, लेकिन फिर भी नहीं देता है तो 10 दिन का टाइम है, 10 दिन के अंदर में नहीं मिलता है, 3 महीने लगातार अगर सैलरी ना मिले, पहले भी ये कानून था, लेकिन पहले क्या होता था, अगर आप भागकर किसी और कंपनी में जाते थे तो कंपनी आपके ऊपर हुरूप डाल देता था, केस डाल देता था, लेकिन अब कुछ नहीं कर सकता है। 3 महीने लगातार, ऐसा नहीं कि 1 महीना बीच में गैप हो गया फिर अगले महीना में दिया फिर दूसरे महीने में नहीं दिया, 3 महीने लगातार अगर आपको सैलरी नहीं मिलता है और साइन भी नहीं करना है, ऐसा नहीं कि सैलरी आपको नहीं मिलता है और सैलरी वाला पेपर पे आप साइन कर देते हैं तो फिर आपको यानी झूठा साबित कर सकता है। लगातार 3 महीने तक सैलरी नहीं मिलता है तो बिना बताए बिना पूछे आप लोग किसी कंपनी में ट्रांसफ़र ले ले, बेहतर होगा, क्योंकि आप जिस कंपनी में काम करते हैं वो सैलरी नहीं देता है तो काम करके क्या फ़ायदा। और जो लोग भी नए आते हैं कंपनी उनको सैलरी नहीं देती है, कहता है कि तुम बैठे हो, तुम्हारा काम नहीं हो रहा है, यानी तुम काम नहीं कर रहे हो तो सैलरी किस बात का है। आप यहाँ पे एयरपोर्ट पे आ जाते हैं तो आपका हक बनता है, आप सैलरी जो बेसिक सैलरी होता है ना यहाँ का 8 घंटे का बेसिक सैलरी आप इससे लड़ कर ले सकते हैं। लेकिन काफ़ी लोग डर जाते हैं, नहीं ले पाते हैं, तो आप इनके ऊपर केस भी कर सकते हैं। जैसा कि काफ़ी लोगों को 5 महीना, 4 महीना, 3 महीना बैठा देता है, सैलरी नहीं देता है, तो आप इनके ऊपर केस करके ले सकते हैं। और 3 महीने तक अगर आपका इकामा नहीं बनता है, यहाँ पे नया आते हैं, 3 महीना पासपोर्ट पे टाइम होता है, 3 महीने तक आपका इकामा नहीं बनाता है कंपनी, उसके बाद आप कहीं पे भी बिना बताए ट्रांसफ़र ले सकते हैं। उसके बाद जो लोग भी कंपनी से भाग जाते हैं और उनके ऊपर हुरूब लगा दिया है, या पुराना हुरूब हो या नया हुरूब हो, फिर भी आप किसी और जगह पे ट्रांसफ़र ले सकते हैं।
अगर कंपनी या कफील आपका एग्री है और वो रखने के लिए तैयार है तो वही कफील आपका ट्रांसफ़र ले सकता है। ट्रांसफ़र लेगा तो ऑटोमेटिक हरूफ कैंसिल हो जाता है। हरूफ कटने, हटाने का, काटने का कोई भी अब चार्ज नहीं लगता है, फ्री में हट जाता है। जो पुराना इकामा बाकी होगा, यानी आपका इकामा पहले नहीं बना है, अगर वो इकामा का जो फ़ाइन है या कुछ भी है वो भरना होता है, उसके बाद आप ट्रांसफ़र लेकर वहाँ पे काम कर सकते हैं। पहले का जो सिस्टम था, आप, आपके ऊपर जब हरूफ लगता था तो आप ट्रांसफ़र नहीं ले सकते थे, पहले हरूफ को हटाना होता था, लेकिन अब बिंदास किसी और जगह पे ट्रांसफ़र ले सकते हैं। अभी तो लोग चाहते हैं कि हमारे ऊपर हमारा कंपनी या कफील हरूफ लगा दे ताकि बिंदास बिना खौफ के हम कहीं पे भी ट्रांसफ़र ले सके। लेकिन आपको जल्दी ट्रांसफ़र लेना है, नहीं तो हरूफ लग गया है और कहीं भी पुलिस पकड़ेगा तो फिर आपको डायरेक्ट उठाकर भेज दिया जाएगा। और काफ़ी लोग सोशल मीडिया पे बता रहे हैं कि अब सैलरी भी बढ़ने वाला है, तो सैलरी बढ़ने का भी कोई चांस नहीं है। हालांकि यहाँ की गवर्नमेंट सैलरी बढ़ाती है, कंपनी को अलाउ होता है कि अब सबका सैलरी इतने परसेंट के हिसाब से बढ़ाया जाए, लेकिन जो यहाँ के लोग हैं, जो यहाँ के शहरी है, सऊदी है, उनका सैलरी बढ़ जाता है, लेकिन अजनबी का सैलरी नहीं बढ़ता है। एक ही देश है यानी मलेशिया है, वहाँ पे अगर गवर्नमेंट की तरफ से आदेश होता है कि सैलरी अब बढ़ाया जाए सबका, तो सबका बढ़ता है, वहाँ के वर्करों का भी बढ़ता है और बाहर के जो लोग भी वर्कर काम करते हैं मलेशिया में उन लोगों का भी साथ में बढ़ाया जाता है। लेकिन यहाँ पे कंपनी नहीं बढ़ाती है। ये कानून तो पहले से है, लेकिन इसमें नया ऐड किया गया है, कोई भी कंपनी टाइम पे सैलरी नहीं देता है तीन महीने तक तो उनका सर्विस है बंद कर दिया जाएगा, यानी उनका जो वीज़ा निकलता है वो भी बंद कर दिया जाएगा। उनका और भी सर्विस होता है गवर्नमेंट के साथ, उसका लाइसेंस हर चीज़ धीरे धीरे बंद कर दिया जाता है। तो ये नया अपडेट दिया गया है, वार्निंग दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। अगर ये लोग ताखिर करता है सैलरी देने में तो उनके कंपनी का जो स्टेटस है वो धीरे धीरे करके रेट हो जाएगा। और आप लोगों से भी कहना चाहूँगा, अगर आपको टाइम पे सैलरी नहीं मिलता है और आपको कंपनी में सताया जाता है, सैलरी भी नहीं देता है, इकामा भी नहीं बनाता है, तो इकामा नहीं बनाता है वो उनका मसला है, लेकिन टाइम पे सैलरी नहीं मिलता है या आपको मारा जाता है, कई कंपनियों में मारते हैं लोग, जो सुपरवाइज़र होता है, मैनेजर होता है, काफ़ी कंपनियों के बारे में मैं सुना हूँ कि मारता है। और अगर आप इस तरह से इस मुसीबत में मुब्तला है तो दो चार आदमी पांच आदमी मिलकर इनके ऊपर केस करें लेबर कोर्ट में, और लेबर कोर्ट में केस करके आप अपना फैसला खुद ले सकते हैं, क्योंकि जब तक आप कंप्लेन नहीं करेंगे तब तक आपका आवाज़ कोई नहीं सुनेगा।